Hello friends, welcome to tech by RP India YouTube channel. दोस्तों ICHR यानी कि Indian Council of Historical Research में न्यू रिक्रूटमेंट आ चुकी है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट इस रिक्रूटमेंट के बारे में बताने वाला हूं। वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस आप सबसे पहले देख सको। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं ICHR group C के लिए यहाँ पे न्यू रिक्वायरमेंट आई हुई है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं organisation Indian Council of Historical Research और यहाँ पे पोस्ट नेम है दोस्तों, यहाँ पे ग्रुप सी के लिए रिक्वायरमेंट आई हुई है। उसको दोस्तों यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे टोटल 35 पोस्ट आई हुई है। और दोस्तों यहाँ पे जॉब लोकेशन जो मिलने वाला है वो आपको यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के लिए यहाँ पे जॉब लोकेशन मिलने वाला है। और दोस्तों यहाँ पे अप्लाई लास्ट डेट जो है फॉर्म का यहाँ पे 13 फरवरी 2023 तक है। अप्लाई मोड है ऑनलाइन। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट आपको मिल जाएगी। उसको दोस्तों यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट डेट्स मिल जाएगा, जो कि आपको यहाँ पे फॉर्म स्टार्ट स्टार्ट डेट है यहाँ पे 14 जनवरी 2023 से और यहाँ पे लास्ट डेट होने वाला है 13 फरवरी 2023 तक। एग्ज़ाम डेट यहाँ पे भी ही नोटिफाई सुना रहा है। और दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे जनरल ओबीसी यूएस कैटेगरी के लिए यहाँ पे पाँच सौ रुपये की फ़ी लगने वाली है। वहीं एससी एसटी कैटेगरी के लिए यहाँ पे दो सौ पचास रुपये की फ़ी लगने वाली है। वहीं यहाँ पे वोमेन और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कोई फ़ी नहीं लगने वाली है। एज लिमिट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे पोस्ट वाइज एज लिमिट दी गई है, जो कि यहाँ पे आप अलग-अलग पोस्ट के लिए यहाँ पे अलग-अलग एज लिमिट यहाँ पे दी गई है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। जो कि मिनिमम एज आपकी 18 होनी चाहिए और मैक्सिमम यहाँ पे एज है पोस्ट वाइज, जो कि किसी पोस्ट के लिए यहाँ पे 28 है, किसी पोस्ट के लिए 30 है। तो यहाँ पे आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे एज लिमिट आप देख लीजिए। उसको दोस्तों यहाँ पे ICHR vacancy details आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं, जो कि आप यहाँ पे कैटेगरी वाइज यहाँ पे अपनी वैकेंसी डिटेल्स आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। उसको दोस्तों यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आएंगे तो यहाँ पे ICHR group C recruitment salary का यहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे पोस्ट वाइज आपको यहाँ पे सैलरी डिटेल्स मिल जाएगा। उसको दोस्तों यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे कॉपी होल्डर असिस्टेंट, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो ये यहाँ पे आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा। और यहाँ पे जो भी test, typing test, lift operation, उसके बाद दोस्तों दोस्तों यहाँ पे स्टाफ और ड्राइवर, स्कूटर ड्राइवर जो भी है यहाँ पे आप सारे डिटेल्स को यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। उसको दोस्तों यहाँ पे how to apply ICHR online form, यहाँ पे फॉर्म अप्लाई का प्रोसेस भी आपको यहाँ पे दिया गया है।
ये सारा डिटेल्स आपको दोस्तों यहाँ पे मिल जाएगा जॉब रास्ता डॉट कॉम की वेबसाइट पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लास्ट में आएंगे तो यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएगा, जो कि आपको यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई का लिंक मिल जाएगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक मिल जाएगा और यहाँ पे इनकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। दोस्तों फॉर्म अप्लाई करने से पहले इनका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके रीड आउट कर लीजिएगा, उसके बाद ही फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। दोस्तों अभी के लिए यहाँ पे जो है अप्लाई वाला लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ है। दोस्तों अभी यहाँ पे फॉर्म अप्लाई वाला लिंक अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है, तो अभी के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे कि जैसे ही लिंक एक्टिवेट होता है दोस्तों फॉर्म अप्लाई का वीडियो आपको सबसे पहले मेरे चैनल पर मिल जाएगी। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.